हिमाचल प्रदेश के विश्वस्निय ज्वेलर भूशिन ज्वेलर सोलन प्रदेश के विश्वस्निय ज्वेलर सोलन प्रदान मंत्री ने भी कहा है कि दवाई भी और कडाई भी तो दवाई चलती रहे दवाई में दोज होता है उसके बाद 14 दिन का स्मय आगे होता है बेहलिस दिन के बाद उसका वो इफेक्ट होता है और वैसे भी दवाई का 95 परसेंट तक ही जो है इफेक्टिवनेस उसमें कमपनियों की और से जो है कहा गया है और वो उसे कम भी हो सकती है तो इसलिए अभी जो है वो हम जब तक complete खतम नहीं होता है तो हम इसको जो है कड़ाई धिराई ने बरस सकते हैं इसलिए कम से कम मेरा निवेदन है सभी से के हम मास्क के बगैर ना चलें मास्क जो है वो compulsory है और मास्क पहन करके ही हम जाएं किसको करोना वाइरस का जो है वो अभी वाइरस हो गया है वो कैसे transmit दूसरे में हो जाएगा तो अगर मास्क नहीं पहना होगा आपने तो वो किसी को भी हो सकता है इसलिए अब थोड़ी सी जो है वो क्योंकि स्वास्थिया दुभाग में जो बैट सी तही थी थी वो कम हो गये है अब अगर संक्रमन होगा तो लोगों को दिक्कत जादा होगी इसलिए अपनी जो है बचाओ जो है हर व्यक्ती स्वेम करे एक साल हो गया है हमको क्या क्या करना है लॉक्डाउन भी हो गया है उसके बाद आपके मास्क भी बहन रहे हैं जब मास्क नहीं थे तो लोगों ने खुद मास्क भी बनाए है प्रदेश कैंद्री सरकार ने बनाए है तो अब आगे के लिए इसको ढ़िलाई ना बरते है सब अनावश्यक क्रूप से ना घूमें तेहिंगे पर अनावश्यक क्रूप से भीड इकठी ना करें